आपने बहुत सारे लोगों को कहते हुए सुना होगा कि दांतों पर कीडा लग जाता है आखर ये कीडा दिखता कैसे है? क्या कीडा दांतों पर चलता भी है? इस वीडियो में बात करेंगे आपके इस important question की वीडियो और अंतितक जुरूर देखेगा इस वीडियो में आपके वो मित को ब्रेक करने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि दो मिनिट में कीडा निकाले घर से कीडा निकाले आखर ये कीड़े जैसी चीज होती क्या है? केड़ा दिखता कैसे है और अगर केड़ा लग जा है तो क्या क्या किया जाए केड़े से बचने के लिए क्या क्या किया जाए दांतों को कैसे स्वस्त रखा जाए इस वीडियो में बताऊंगा वीडियो को अंतितक चुरूर देखिएगा अगर आप इस चैनल पर नए है ना सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और बैल आइकन पर क्लिक करना मत बुलिएगा क्योंकि इस चैनल पर ऐसी problem solving videos में आपको provide करता हो आईए करते हैं शुरुआत वीडियो की कीड़े को समझने से पहले न हम दांतों को समझते हैं दांतों की 3 layer होती है पहली enamel, दूसरी dentine, तीसरी pulp जैसा आप फोटो पर देख सकते हैं जो बाहर वाली layer होती है दांतों की उसको हम कहते है enamel जब भी हम कुछ भी खाना काते हैं जब कुछ भी किपीते हैं तो खाने के चोटे चोटे पार्टिकल हमारे दांतों के surfaces पर या दो दांतों के बीच में चिपक जाते हैं और हमारे मुँ में काफी सारे microorganisms, bacterias होते हैं जो उन food particles पर जो चोटे चोटे दांतों पर चिपके रह जाते हैं उन पर attack करते हैं जिसके चलते जब वो attack करते हैं तो acid release करते हैं acid बाहर वाली layer जैसे मैंने आपको बताया बाहर वाली layer होते हैं enamel acid react करता है enamel के साथ जिसके चलते जो enamel सफेद रंकी होती है वो over the period of time black color की यानि की काले रंकी होनी शुरू हो जाती है और enamel में एक गड़ा बन जाता है जिसको हम कहते है dental cavity असल में कीडे जैसी कोई चीज होती ही नहीं वो तो हम बच्चों को कहते हैं कि बेटा अगर मिठा खाओगे तो दांतों में कीडा लग जाएगा बट आपको as a parents, as a students पता होना चाहिए कि दांतों में कीडे जैसी कोई चीज नहीं होती dental भाशा में इसको कहा जाते है dental cavity यानि की एक गड़ा बन जाना दांतों में sudden हो जाना, dental caries भी आप कह सकते हैं उमीद करता हूँ आपको मैं समझा पाया हूँगा अब बात करते हैं ये dental cavity से बचा कैसे जाए कि हमारे दांतों में गड़ा बने ही ना इसके लिए चार उपाय में आपको कहूँगा कि आपको करने ही करने है सबसे पहला important rule जो मैंने कई वीडियो में बताया है यानि कि आपको दिन में दो बारी दो मिनट के लिए दो बारी दो मिनट के लिए ब्रश करना है एक रात को सोने से पहले और सुभा ब्रेकफास्ट के बाद अब इसके पिछी क्या लोजिक है रात को ब्रश करना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब हम खाना खाते हैं तो खाने के छोटे छोटे particles हमारे दान्तों पर रह जाते हैं और अगर हमने रात को brush नहीं किया न तो हमारे मुँव में कई सारे bacteria होते हैं उनको पूरी रात मिल जाते हैं उन भोजन पर उन food particles पर attack करने की और जितना attack करेंगे उतना ही वो acid release करेंगे और acid हमारी बाहर वाली layer inamel के साथ react करेगा और ऐसा ही जब आप breakfast से पहले करेंगे पहले तो चलो आपने रात वाले food particles को हटा दिया फिर आपने भोजन किया फिर food particles चिपग गए फिर bacterias को पूरा दिन मिल गया उन भोजन पर attack करने का तो ये तो हो गया पहला rule दूसरी चीज़ जो आपको follow करनी अपने धानतों को स्वस्थ रखने के लिए ध्यान रखेगा कभी कभी हमारे दो धानतों के पीच में food particles फस जाते है उस case में आप dental flossing का इस्तमाल कीजिए अब dental flossing कैसे करते हैं वो भी मैं इस channel पर बताऊँगा आपको subscribe कर लेना है बस तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है पूरा दिन अब कुछ भी खाएं आप खाने के तुरंत बाद नोर्मल पानी से गारगल जरूर कर ले कुरली जरूर कर ले इससे क्या होएगा जब हम कुछ भी खाते हैं खाने के छोटे छोटे particles जब हम कुरली करते हैं नोर्मल पानी से वो wash out हो जाते हैं क्योंकि हम हर बारी तो brush करनी पाएंगे चोथी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है आपको केवल और केवल healthy food ही खाना है केवल और केवल healthy food ये चार चीज़ों का आप पालन कर लेंगे ना तो काफी हद तक chance है कि दांतों की बिमारिया आपको होईगी ही ने अब बात करते कि अगर dental cavity हो चुकी है तो क्या करे अगर तो आपको 6-7 दिन ही हुए है आपके मुह में आपको feel हो रहा है कि dental cavity हो चुकी है आप क्या कीजिए dentist के पास जाईए dentist क्या करेगा उस case में आपको floridated यानि की medicated tooth paste दे देगा जिसको apply करके जब आप brush करेंगे तो जहां पर dental cavity की शुरुवात होने ही वाली होएगी वो tooth paste क्या करेंगी उस जगा को उस area को remineralize कर देंगी dental caries को arrest कर देंगी कि आगे नहीं बढ़ पाएगी दूसरी जिस अगर आपकी थोड़ी सी cavity deep चली गई है यानि कि दूसरी layer तक चली गई है dentine तक उस case में dentist आपके उस cavity में masala भरेगा जिसको हम filling कहते हैं अब आपके mind में आ रहा होगा क्या feeling के बड़ दर्द भी होता है इसके लिए मैंने एक video बनाई हुई है वो जाकर जरूर देखिए आपका ये भी question का answer आपको मिल जाएगा तीसरी चीज अगर dental cavity आपके बहुत ज़्यादा deep चली गई है यानि कि third layer तक pulp तक तो उस case में आपका dentist क्या करेगा नसो का treatment यानि कि उस case में आपकी नसो को replace कर दिया जाते है artificial नसो के साथ और आपको एक cap आपके उस दान्त पर डाल दिया जाता है तो इस तरह ये तीन steps होते हैं treatment के तो सबसे बहले तो आपको जो मैंने घ्रेलू उपाई बताए है वो आपको अपनाने है ताकि dental cavity हो ही ना और अगर आपको लग रहा है कि dental cavity की शुरुआत हो चुकी है तो उसी time आप dentist के पास चले जाएए क्योंकि जितना जल्दी जाएंगे उतना जल्दी आपके उस दान्त को recover करने में हमें असानी होगी उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी informative लगी होगी और आपको clarity मिली होगी कि कीडे जैसी कोई चीज होती ही नहीं तो इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मैं बताना चाहूँगा मैं भारत की पहली dental community बना रहा हूँ जिसमें मेरा एक ही purpose है कि भारत के लोगों को aware करना ऐसी ही जो गलत myth फिलाए हुए हैं लोगों ने उनको सही information दे के correct करना और यहां पर आपकी भी responsibility है कि इस वीडियो को अपने relatives के साथ अपने friends के साथ अपने बच्चों के साथ share कीजिए ताकि यह information सब भी के साथ पहुँचे और चैनल को जुरूर subscribe कर लिजिए सब्सक्राइब करने से मेरा भी बहुत होंसला बढ़ेगा और आपको invite करूँगा अगर आप WhatsApp community पर जुड़ना चाहे description में मैंने link दे दिया है अपनी details बरिये हमारी team आपको add on कर लेगी और मिलते अगली वीडियो में this is Dr. Pravjishani signing off जै हिल्द